पानी आने के बाद दनियावा और फतुहा थाना के दो गाओं के बीच खंधा से पानी निकालने के विवाद को लेका जमकर गोली बारी हुई गोली बारी के इस खटना में एक ट्रैक्टर चालक समेट दो लोग खायल हो गए खटा की सुचना मिलते ही दनियावा फतुहा पोलिस मौके पर पहुँच स्थीती को नियंट्रेण में किया वही दोनों ओर से गोली बारी में खायल ट्रैक्टर चालक कंतलाल कुमार और लाल मुनिस सिंग को पुलिस ने दनियावा पियस्सी में भर्तिकर आया जहां से दोनों को बहतर इलाज के लिए पटना भेज दिया गया बार्धानु मंडल भी चर्चित कोरोना की चर्चा से अच्छूता नहीं रह गया है बता दे कि दहमा गाउ के कुछ लोग सवधी अरब में वर्सों से रह रहे थे उन्हीं लोगों में से एक व्यक्ति किसी तरह अपने गाउ पंदारक प्रखंड के दहमा पहुच गया और अपने परिवार वालों के साथ घुल मिल कर रहने लगा इसकी जानकारी जैसे ही प्रशासन को मिली वैसे ही कोरोना के संदिग्द एक युवा के साथ पूरे परिवार को एंबुलेंस से बार्ड अनुमंडली अस्पताल लाया गया जहां डॉक्टर ने अम्बुलेंस में ही जास परटाल के बाद युवा के साथ पूरे परिवार को संदिग्द परिस्थीती में PMCH रेफर कर दिया कॉंग्रेस निता और AICC मेंबर मनोज कुमार संगनेश सासराम में बिहार सरकार पर निशाना साहते विकार के इस आपदा की घड़ी में जब पूरा देश कोरोना वाइरस को लेकर चिंतित है वहीं बिहार सरकार के स्वास्ते मंत्री सम्वेदन हींता दिखा रहे हैं उन्होंने बिहार के स्वास्त मंत्री मंगल पांजे पर हमला बोलते हुए कहा कि आज स्वास्त मंत्री को लोगों के भी जागरुकता अभियान चलाना चाहिए लेकिन ऐसे में वे चुनाओ को लेकर पार्टी की बैठक कर रहे हैं इनके बिढ़ायक जो हैं करागर से बसिष्ट ओभी काजकरम कर रहे हैं तो ये जनता से खिलवार कर रहे हैं और स्वास्त मंत्री ये नहीं देख रहे हैं कि परदेश में कीस तरह से तयारी की जाए उस पर उनका ध्यार नहीं है लेकिन चुनाओ अपने काजकरम को ले करके ज जनता के जीवान से खिल रहे हैं वहीं शौर नहीं मिलने पर स्स्पी उपेंद्र शर्मा फतूहा थाना पहुच घटना की जानकारी ली जिसके बाद लगबग 6 घंटे के बाद पुलिस ने अजले सौको बरामत कर लिया बताया जा रहा है कि मृतक पुनपुन नदी के किनारे गेसिंग का गोरक धंधा चला रहा था भीर भाड़ वाले पतना जंक्सन दानापूर समेत कुल 12 स्टेशनों के प्लैटफॉर्म टिकट के दामों में 5 गुणा व्रीधी करने का निर्नायक फैसला लिया गया है यानि 10 रुपे वाली प्लैटफॉर्म टिकट के मुले अब 50 रुपे कर दिये गये हैं जो उनिस मार्च को अर्धरात्री से लागू होंगे सीता मढ़ी के कन्हौली थाना च्छिक्र में जून 2019 को हुए दो सगी बहनों के साथ सामोहिक दुसकर मामले में सीता मढ़ी व्यवार्नियायाले ने साथ आरोपियों को आजीवन कारवा सहीत डेल लाख रुपे का डंड दिया है बता दे कि मामले में सीता मढ़ी व्यवार्नियायाले ने करी टिपड़ी करते हुए का है कि मामला बेहत ही जगन्य है जिसमें दोसियों का बचाओ नहीं होना चाहिए बिहार में एक ऐसा जीला भी है जहां के कुट्टे भी लाख पती होते हैं बता दे कि बेगु सराई में मामला प्रकास में आया है जिसमें कुट्टे के मालिक ने अपने कुट्टे को धाई लाख रुपे से भी अधिक के सोने की चेन पहना कर रखा है तरसल 13 मार्च को टेंडर के आयोजन के करमबे दो पक्छों के बीच गोली बारी हुई थी इसी मामले की तहकिकात के दौरान पुलिस ने अपराधियों की गिरपतारी के लिए छापे मारी की तो पुलिस पर इस लगपती वफदार कुट्टे ने हमला कर दिया गनी मत रही कि किसी पुलिस वाले को चोट नहीं आई बाद में पुलिस ने हथियार और कार्टूस के साथ चार अपराधियों को वहां से गिरपतार किया सतनपूर निवासी अमित कुमार उर्फ बागो सिंग के घर में गुप सुचना मिली की कुछ वो लोग जो है बड़े अपराध की घटना को अन्जाम देने के लिए कुछ अपराध कर्मी के साथ योजना बना रहे हैं उसकी सुचना को बड़िये पदाधिकारी से शेर किया गया और उनके निर्देशा अनुसार पुलीस निरिक्षक साथाना अध्यक्स महोद है नगर के नितृत्त में शापामारी किया गया शापामारी के क्रम में अवैद अगनियास्त विदेशी सराब ब्रामद हुआ बेतिया की जुला अधिकारी कुंदन कुमार ने नेपाल सिमावर्टी, इनर्वा और भिखना, टोड़ी, बॉर्डर पर संच्वालित स्क्रिनिंग कैम का निरिक्षण किया जुला अधिकारी ने कहा कि नेपाल सही दूसरे प्रदेसों से आने जाने वाले प्रतेक वैक्तियों की उपस्थी, रजिष्टर में दर्ज किये जाने का आदेश दिया गया है, इसके साथ ही सभी प्रकार की प्रॉपर स्क्रिनिंग भी करनी है इसक्रिनिंग के क्राम में अगर कोई वैक्ति कुरोना वाइरस वाले लक्षण से ग्रसे दिखाई दें तो तुरंत वर्य अधिकारियों को सूचे भी करना है अंतराश्च्रिय पर्याटनिस्थल नालंडा खंधर वा म्यूजियम समेट अन्य सभी दर्शनिय पर्याटक स्थल को अगले आदेश तक पुरा तत्व विभाग के आदेश पर बंद कर दिया गया है राजसरकार द्वारा कोरोना वाइरस को लेकर 31 मार्स तक सभी सिनेमा घरों पर्याटक स्थलों स्कूल कॉलेज को बंद कर दिये गया थे जिसके बाद अब पुरा तत्व विभाग के द्वारा भी नालंदा खंधर समेश सभी दर्शनिय स्थल को भी बंद करते हुए मेंड गेट पर ताला बंदी कर दिया गया है और मिर्जम नहीं भारतिये पुड़ातत सर्वेक्षन के सभी जितने भी प्रेटन केंद्र है उस सब को बंद करने का आदेश दिया गया है एक तिस मार्स तक का इस में मिर्जम भी बंद रहेगा और जो भी एतिहासी जो भी है केंद्रिये संग रक्षी तस्मारत वह भी बंद रहेगा प्रेट को के लिए इंतहत मतलब जो आदेश दिये हैं कि पूरे बिहार जितने भी हिस्टोर्कल प्लेस है सब क्रोना वाइरस के चलते बंद करने का आदेश दिये हैं हम लोग जो जुकंदार सब जुकान के खोले हुए हैं लेकिन एक भी तस्टमर नहीं आ रहा है गया शहर के बस स्टैंड में कूडे कच्रे से आम जनों का काफी परिशानी का सामना करना पड़ रहा है लोगों का कहना है कि शहर में लगता है कि साफ सफाई के लिए कोई भी कर्मचारी नहीं है बस स्टैंड की हालत ऐसी है तो सहर की क्या इस्थेती होगी एक तरब देश के प्रधान मंत्री नरिंद्र मोधी स्वच्छ भारत के नारे लगाते हैं लेकिन शेर घादी में स्वच्छ भारत डम तोड़ते नजर आ रहा है वही नगर उपाध्यक्च प्रेम प्रकास दे कहा कि जोलधी बस स्टैंड की साफ सफाई कराई जाएगी को अब कर नौ सब्सक्राइब करें रेयर को करसे जो लगता है और बोसें और स्टैंड के सवार sì जीसे पणे दगाले साफकौ सुस्तरा भाराथा और और काफी अधर बारिश हो जाने से जादा प्रगले बड़ी दाड़ी और बिखरे हुए लंबे बालो वाला शक्स जो मेले कुछ ऐले कपड़ों में अगर बाजार में घूम रहा है तो लोग उसे पागल ही समझेंगे लेकिन पागल के पास अगर मुबाइल फोन मिले जिसमें कई विदेसी नंबर हो और मुबाइल के मैस्स बॉक्स में पैसे के जमा निकासी का मैसेज हो तो वैसे सक्स के बारे में क्या अंदाजा लगाया जा सकता है पुर्वे चमपारन जिले के ठाका बाजार से इस थानिय लोगों ने ऐसे ही एक सक्स को पकड़ कर पुलिस के हवाले किया है जिससे पुलिस पुछताच कर रही है वही पुलिस ने जब उसकी तलासि ली तो उसके पास से नेपाली मोबाईल का वाउचर मिला यही नहीं उसके पास से बरामत फोन में कई विदेसी नंबर और ATM से लेंदेन के मैसेज भी मिले हैं अब आप बिहार निउस टीवी को अपने मोबाईल पर भी देख सकते हैं इसके लिए प्ले स्टोर से आपको हमारा एप डाउनलोड करना होगा इसके साथ ही आप हमारे यूटूब चैनल को भी सबस्क्राइब कर ले ताकि बिहार की तमाम बड़ी खबरे सबसे पहले आप तक पहुँचे इस वक्ती खबरों में फिलहा लेता ही मुझे दीजे अजाज़त लेकिन देखते रही है बिहार डूस नमस्कार